दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको खराब led bulb से एक शानदार rechargeable led torch बनाकर आपको दिखाने वाले हैं, जिसे आप भी अपने घर में बना सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel electrical search. तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर ही लेते हैं। दोस्तों ये जो led bulb है वह खराब हो चुका है, जिसको मैंने repair के लिए ओपन किया था। तो इसका जो सर्किट ड्राइवर है उसमें आईसी खराब है और बहुत कुछ फॉल्ट है, जिस कारण से यह बेकार हो चुका है। तो दोस्तों मैंने सोचा कि क्यों ना इसको एक एलईडी टॉर्च बना दिया जाए। तो दोस्तों वैसे तो बरसात का मौसम चल रहा है और इस मौसम में आपको टॉर्च की आवश्यकता ज़रूर होता है। तो दोस्तों हम इसका एक शानदार led torch बनाने वाले हैं। दोस्तों ये जो पार्ट है इसका हमें ज़रूरत नहीं है, हमें मात्र इसका जो मेन पार्ट है, जो बीच वाला बॉडी है, इस बॉडी को यहाँ पर यूज करना है। और इसके अलावा हम यहाँ पर एक ख़राब टॉर्च, पुराने टॉर्च से एक एलईडी लाइट लिए हैं और यहाँ पर दो इंच पीवीसी पाइप लिए हैं और एक बॉटल का कैप लिए हैं और एक यहाँ पर चार्जिंग पिन लिए हैं और इसके अलावा एक ऑन ऑफ स्विच लिए हैं और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा बैटरी लिया है थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का। दोस्तों इन सभी चीज़ों से हम यहाँ पर एक शानदार led torch बनाएंगे रिचार्जेबल। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो टॉर्च का एलईडी लाइट है उसे हम यहाँ पर सेट करेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर इसके चारों ओर यहाँ पर ग्लू गन लगा देंगे, जिससे कि ये जो लाइट का कैप है वह अच्छे से यहाँ पर सेट हो जाए। तो इस तरह से यहाँ पर सेट हो चुका है। अब दोस्तों हम यहाँ पर पीवीसी पाइप का दो इंच लंबाई में यूज कर रहे हैं, एक इंची वाला। तो दोस्तों ये जो पाइप है दोस्तों उसका जो सिरा है वह इस led bulb का पीछे वाले हिस्से में नहीं जा रहा था। इस तरह से हमने जब लगा कर देखा तो यह नहीं जा रहा था। तो हमने क्या किया, जो गैस स्टोव का फ्लेम है उसमें थोड़ी सी गर्म किया और गर्म करने के तुरंत बाद इसको यहाँ पर लगाया तो इसका जो शेप है वह इस तरह से तैयार हो चुका है। तो दोस्तों और इसके अलावा हम यहाँ पर जो चार्जिंग पिन है उसे यहाँ पर लगाएंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर सोल्डिंग आयरन की मदद से इसका हॉल है उसे कर दिया है, मगर ये जो हॉल है वह थोड़ा ढीला हो चुका है, आप अच्छे से कीजिएगा। तो सबसे पहले हम इसका कनेक्शन करेंगे। तो इसका जो पॉजिटिव वाला वायर है दोस्तों लाइट का, उसे हम यहाँ पर लगाएंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर जो कैप है उसके राइट और लेफ्ट दो छोटा छोटा होल करेंगे। जितना मोटा हम यहाँ पर वायर यूज करें उतने हिसाब से होल करना है। तो इस पॉजिटिव वायर को बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद इसका कनेक्शन स्विच के किसी भी एक पॉइंट में जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से लाइट का पॉजिटिव स्विच में चला जाएगा और स्विच से हम एक बार और जोड़ेंगे, वो भी पॉजिटिव होगा और वहाँ से जो वायर आएगा उसका कनेक्शन हम आपको आगे बताएंगे। तो दोस्तों उस वायर को हम कैप के दूसरे होल में घुसाते हुए इस तरह से यहाँ पर इस पीवीसी पाइप के अंदर से यहाँ पर वापस रिटर्न ले आते हैं। तो दोस्तों ये जो लाइट का पॉजिटिव वायर है वह स्विच में जाएगा, स्विच से होते हुए यहाँ पर निकलेगा। तो इस तरह से यहाँ पर दो वायर हो जाता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो हम यहाँ पर बैटरी यूज कर रहे हैं थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का, एक छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ जोड़ेंगे और नेगेटिव को नेगेटिव के साथ। तो हम इस तरह से दोनों वायर में यहाँ पर बैटरी के साथ कनेक्शन कर दिए हैं। अब इसके बाद इसका चार्जिंग पिन का कनेक्शन करेंगे। तो हम क्या करेंगे, जो चार्जिंग पिन का अंदर वाला पॉइंट होता है वह वहाँ पर पॉजिटिव पॉइंट को जोड़ा जाता है। तो हम यहाँ पर पॉजिटिव वाले पॉइंट को जोड़ देते हैं और जो चार्जिंग पिन का ऊपर वाला पॉइंट होता है, टर्मिनल होता है, वहाँ पर नेगेटिव को जोड़ा जाता है। तो हम यहाँ पर नेगेटिव को जोड़ दिए हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों इससे एलईडी टॉर्च का कनेक्शन कर दिए हैं। अब इसका चार्जिंग पिन को यहाँ पर लगा देते हैं। दोस्तों यह थोड़ा ढीला हो रहा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक फोम का यूज करेंगे जिसको इसके पाइप के अंदर लगा देंगे तो जो ढीला हो रहा है वह यहाँ पर सेट हो जाएगा इस तरह से। तो दोस्तों इस तरह से हमने इसके लगा दिया। अब यहाँ पर हम इसे ग्लू गन लगाकर अच्छे से सेट कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सेट कर लेते हैं और इसके बाद इस कैप है उसे भी यहाँ पर ग्लू गन लगाकर सेट करेंगे और इसके बाद इसका जो स्विच है दोस्तों ऑन ऑफ स्विच, वहाँ पर भी ग्लू गन लगाकर इसे सेट कर देते हैं। अब इसके बाद बैटरी को इसके अंदर डाल लेते हैं और यहाँ पर भी हम ग्लू गन लगाएंगे और इस पीवीसी पाइप को यहाँ पर लगाकर सेट कर देंगे। और इस तरह से दोस्तों हमारा शानदार rechargeable led torch यहाँ पर तैयार हो जाता है। तो दोस्तों हम इसे चार्जिंग कैसे करना है उसे भी आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो दोस्तों चार्जिंग करने के लिए आपको मोबाइल चार्जर यूज करना है और उसका जो चार्जर का केबल था उसको हमने यहाँ पर चेंज कर दिया है इसके पिन के हिसाब से। तो इस तरह से आपको यहाँ पर लगाना है और सीधे जो चार्जर है उसको आपको प्लग में लगा देना है और एक से दो घंटे आपको चार्ज करना है। तो चलिए दोस्तों अब इसका हम आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। तो दोस्तों वैसे तो दिन का समय है तो हम आपको बंद कमरे में आपको लाइट को ऑफ करके दिखा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी अच्छा लाइट आ रहा है। और दोस्तों इतना हो सकता है कि इसमें जो छोटा बैटरी यूज किया गया तो इसका बैकअप ज़्यादा ना हो, कम से कम आधा घंटा चले। तो उसके बाद आप दोबारा इसे चार्ज करके भी चला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।